सो हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आपका फिर से एक नई क्लास में। इस क्लास में हम देखने वाले हैं फाइलम संघ एनेलिडा के बारे में। तो एनेलिडा के हम सामान्य लक्षण देखेंगे, साथ में इसका वर्गीकरण भी देखेंगे। तो आपको ट्रिक के माध्यम से, मतलब एक ट्रिक की जैसा ही है जो कि आप आसानी से इसके सामान्य लक्षण प्लस वर्गीकरण को याद कर सकते हैं। ठीक है, तो चलिए अपन शुरुआत कर लेते हैं। वीडियो एंड तक जरूर देखिए, बहुत खास होने वाला है। ठीक है, देखिए हम सबसे पहले बात कर लेते हैं संघ एनेलिडा होता है, इसका नाम किसने दिया है। देखिए यहाँ पर मैंने ऑलरेडी पंद्रह पॉइंट लिखे और पंद्रह पॉइंट थोड़ा इंपॉर्टेंट है। पंद्रह पॉइंट लिखे हैं जिसमें पहला पॉइंट है शब्द, यानी कि संघ एनेलिडा। एनेलिडा शब्द किसने दिया था? तो एनेलिडा जो शब्द देने वाले वैज्ञानिक का नाम होता है लेमार्क। ठीक है, इनका नाम हो जाएगा लेमार्क। तो संघ एनेलिडा का नाम किसने दिया था? लेमार्क ने दिया था। ठीक है, आवास की बात कर लेते हैं। तो संघ एनेलिडा के जितने भी प्राणी होते हैं उनका आवास होता है जलीय, जल में रहते हैं, साथ में स्थलीय भी होते हैं। लेकिन स्थल पर भी रहेंगे तो वो गीली मिट्टी में रहेंगे। ठीक है, गीली मिट्टी में रहेंगे। और साथ में ये दोस्तों एकल होते हैं और स्वतंत्र जीवी भी होते हैं। एकल, अकेले अकेले भी रहते हैं, स्वतंत्र जीवी होते हैं, है ना, स्वतंत्र रूप से घूमते फिरते हैं, स्वतंत्र जीवी होते हैं। तो ये हो जाएगी आवास की फर्स्ट बात। शब्द लेमार्क ने आवास जलीय होते हैं, स्थलीय होते हैं। स्थलीय में देखेंगे तो गीली मिट्टी, अब आपने केचुआ वगैरह को देखा होगा, है ना, वर्षा की ऋतु में आ जाता है और वो क्या करता है, गीली मिट्टी में ज़्यादातर रहता है, आप लोग जानते हैं उसको तो, है ना। एंड बात कर लेते हैं एकल और साथ में स्वतंत्र जीव भी होते हैं। अब बात कर लेते हैं सिमेट्री की सममिति क्या होती है। देखो दोस्तों, सममिति का मतलब ये होता है कि यदि हम किसी भी जीव को यदि हम अक्ष से काटेंगे तो दो बराबर भाग में बढ़ जाता है, तो उसको हम बोलते हैं द्विपार्श्व सममिति। उसको हम क्या बोलते हैं? द्विपार्श्व सममिति। तो जो भी एनेलिडा के प्राणी होते हैं उन सब में द्विपार्श्व सममिति पाई जाती है। और हमारे हमारे भी कौन सी पाई जाती है? द्विपार्श्व सममिति ही पाई जाती है। ठीक है, इसको थोड़ा मैंने नीचे लिखा क्योंकि ऊपर लिखा इसलिए। अब बात करें तो जनन स्तर की, तो तीनों जनन स्तर पाए जाते हैं। कौन कौन से? एक्टोडर्म भी पाया जाता है भैया, और मीजोडर्म भी पाया जाता है। ठीक है, मीजोडर्म भी पाया जाता है, और इसके बाद एंडोडर्म भी पाया जाता है, एंड एंडोडर्म भी पाया जाता है। अगर ये तीनों जनन स्तर पाए जाते हैं तो उसको हम बोलते हैं ट्रिप्लोब्लास्टिक प्राणी। तो क्या बोलते हैं इसको? ट्रिप्लोब्लास्टिक प्राणी। ट्रिप्लोब्लास्टिक मतलब तीनों जनन स्तर पाए जाते हैं। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं सीलोम की। सीलोम कौन सी पाई जाती है? तो सीलोम पाई जाती है इसके अंदर साइजोसिलोम। कौन सी सीलोम पाई जाती है? साइजोसिलोम। साइजोसिलोम का मतलब ये होता है कि देह भित्ति और आहार नाल होते हैं उसके मध्य मेसोडर्म की लेयर पाई जाती है, तो उसको बोलते हैं साइजोसिलोम। ठीक है, आगे हम समझ लेते हैं शारीरिक संगठन। तो शारीरिक संगठन होगा इनमें अंग तंत्र स्तर का, हमारा भी अंग तंत्र स्तर का होता है। ठीक है, अंग तंत्र स्तर का। देखिए कोशिका होती है मिलकर के ऊतक बनाती है, ऊतक से ऊतक तंत्र बनता है, ऊतक तंत्र से अंग बनता है, अंग से अंग तंत्र बनता है। तो इनका जो शारीरिक संगठन होता है वो क्या होगा? अंग तंत्र स्तर का। और हमारा भी कैसा होता है? अंग तंत्र स्तर का।
प्रोटोस्टोमिया की बात करते हैं तो यहाँ पर एक पोर होता है जो कि ब्लास्टोपोर जिसको कहते हैं, और ये ब्लास्टुला के दौरान बनता है। तो ब्लास्टोपोर, ब्लास्टोपोर होगा और उससे अगर माउथ का निर्माण होता है, मुख का निर्माण होता है, तो उसको हम बोलते हैं प्रोटोस्टोमिया, ठीक है। एक दूसरा होता है ड्यूटोस्टोमिया। इसका मतलब क्या होता है, तो ब्लास्टोपोर से अगर एनस का निर्माण होता है, गुदा का निर्माण, तो उसको बोलते हैं ड्यूटोस्टोमिया। लेकिन यहाँ पर एनेलिडा में कौन सा होगा, प्रोटोस्टोमिया। आकार की बात कर लेते हैं। आकार की अगर मैं बात करूंगा तो ये गोलाकार होते हैं, गोलाकार भी होते हैं एनेलिडा के प्राणी, बेलनाकार भी होते हैं, ठीक है, बेलनाकार भी होते हैं, एंड लंबा और पतला भी होते हैं, ठीक है, लंबे और पतले भी होते हैं, पतला भी होता है। अब बात कर लेते हैं घमन की। तो इनके लिए घमन करने के लिए पार्श्वपाद पाए जाते हैं, पार्श्वपाद, ठीक है, जिसको हम बोलते हैं पैरापोडिया। क्या बोलते हैं इसको, पैरापोडिया, ठीक है, पार्श्वपाद पाए जाते हैं। अब समझ लेते हैं आगे जो कि श्वसन के बारे में। तो श्वसन होता है वो सतह से ही करते हैं, त्वचीय श्वसन होता है इनमें, है ना, त्वचीय होता है श्वसन, या इसको हम कह सकते हैं शारीरिक सतह से, ठीक है, शारीरिक सतह से ही करते हैं। इसका मतलब क्या होता है, बाहर सतह से ही कर लेते हैं, हाँ, सतह से। अब बात करते हैं ग्यारहवां उत्सर्जन की। तो उत्सर्जन की अगर अपन बात करते हैं तो भैया इनमें एक प्रकार की किडनी होती है जो कि होगा नेफ्रिडिया, ठीक है, और नेफ्रिडिया के माध्यम से क्या करती है, जो एनेलिडा के प्राणी होते हैं वो उत्सर्जन करते हैं, है ना। अब बात कर ले उत्सर्जी पदार्थ। अब उत्सर्जी पदार्थ क्या होगा, तो जो जलीय प्राणी होंगे वो अमोनिया का उत्सर्जन करते हैं। किसका उत्सर्जन करते हैं, अमोनिया का उत्सर्जन करते हैं। लेकिन जो स्थलीय प्राणी होंगे, स्थलीय जो प्राणी होंगे वो यूरिया का उत्सर्जन करते हैं। और हम भी किसका उत्सर्जन कर रहे हैं, यूरिया का, ठीक है, यूरिन का। अब बात कर लेते हैं बारहवां जो कि कंकाल। कंकाल होता है इसमें एनेलिडा में नहीं पाया जाता है, अनुपस्थित होता है, कंकाल नहीं पाया जाता, अनुपस्थित होता है। लेकिन एक बात है, किसी किसी में होता है अपवाद स्वरूप, तो वो पाया जाता है या तो हाइड्रोस्केलेटन, ठीक है, हाइड्रो कंकाल पाया जाता है। हालांकि अनुपस्थित होता है अधिकांश में तो, लेकिन कुछ में होता है तो कौन सा होता है, हाइड्रोस्केलेटन होता है, हाइड्रो कंकाल पाया जाता है। अब बात कर लेते हैं परिसंचरण तंत्र की। तो रक्त परिसंचरण तंत्र होता है वो बंद प्रकार का होता है इनमें, यानी कि इनका खून होता है वो नलियों में बहता है, है ना, बंद प्रकार का होता है। इसके बाद हम रक्त की बात करते हैं, ब्लड की बात करते हैं। तो जो एनेलिडा के प्राणी होते हैं उनका जो रक्त होता है वो लाल होता है। कैसा होता है, लाल रक्त होता है। अब लाल रक्त किसकी वजह से होता है आप लोग जानते हैं, हीमोग्लोबिन की वजह से, है ना, एच बी की वजह से, हीमोग्लोबिन की वजह से। और हीमोग्लोबिन होता है वो घुलित पाया जाता है, हीमोग्लोबिन होता है वो घुलित पाया जाता है। और घुलित हीमोग्लोबिन को हम बोलते हैं, इसमें एक नाम देते हैं अच्छा सा, जिसका नाम है एरिथ्रो, एरिथ्रोकुओरिन। क्या कहते हैं इसको, एरिथ्रोकुओरिन कहते हैं। अगर घुलित हीमोग्लोबिन होगा तो उसको बोलते हैं एरिथ्रोकुओरिन कहते हैं, ठीक है। बात कर लेते हैं आगे, चौदह पॉइंट है जनन। तो जनन इनमें दोनों होगा, लैंगिक और अलैंगिक दोनों होता है, लैंगिक और अलैंगिक दोनों होगा।
इसके बाद हम बात कर ले लास्ट, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट बात, मैंने इंग्लिश में लिखा बात है ना, समझ आना। पंद्रह पॉइंट है इंपॉर्टेंट बात। दोस्तों अगर मैंने आपको कहा कि पहले प्रोटोजोआ के प्राणी थे उनमें केवल सेल पाई जाती थी, कोशिका, फिर कोशिका से धीरे धीरे उत्तक बना, फिर उत्तक से क्या बना आपका उत्तक तंत्र, फिर उत्तक तंत्र से क्या बना अंग बना, फिर अंग से अंग तंत्र बना, फिर पूरी बॉडी का निर्माण हुआ। तो सबसे पहले अगर ऐसा देखा जाए तो यहाँ पर है अंग तंत्र स्तर का। तो उस अंग तंत्र में सबसे पहला जो अंग बना था वो एनेलिडा के प्राणियों में हृदय बना था। क्या बना था? हृदय। तो आपसे अगर क्वेश्चन पूछ ले कोई भी कि सबसे पहले हृदय का विकास अकशेरुक में किस संघ में हुआ, तो कौन से संघ में हुआ है? संघ एनेलिडा में हुआ है। ये इंपॉर्टेंट बात है भैया। तो यहाँ पर सबसे पहले हृदय का विकास कहाँ पर हुआ? सबसे पहले हार्ट का बनना, सबसे पहले हार्ट इसमें बना था, ठीक है, हृदय का विकास, सबसे पहले हृदय का विकास। अब बात कर लेते हैं सेकंड पॉइंट। सेकंड पॉइंट क्या है उसको समझिए। साथ में सबसे पहले पाचक ग्रंथियों का निर्माण भी संघ एनेलिडा के अंदर ही हुआ है। सबसे पहले पाचक ग्रंथियों का विकास भी, पाचक ग्रंथियों का विकास भी भैया इसी में हुआ है। किसमें? संघ एनेलिडा में। तो पाचक ग्रंथियों का विकास एंड सबसे पहले हार्ट का विकास किस संघ में हुआ है? तो किस संघ में हुआ है? एनेलिडा में। तो दोस्तों ये सारे आपके हो जाएंगे जनरल कैरेक्टर। अब अब फिलहाल देखते हैं हम इसका वर्गीकरण। तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए फटाफट से। अब दोस्तों इसका वर्गीकरण को समझ लेते हैं। देखिए अगर मैं इसका क्लासिफिकेशन की बात करूं, वर्गीकरण की, तो दोस्तों इसको चार क्लास में डिवाइड किया है। कितनी क्लास में? चार क्लास में। क्लास बोले तो उसको हिंदी में बोलते हैं वर्ग, है ना। कितनी क्लास में डिवाइड किया है? चार क्लास में। थोड़ी टेढ़ी मेढ़ी लाइन के चलेगा भैया। कितनी क्लास आ जाती है? चार क्लास। पहली क्लास का नाम है, पहली क्लास का नाम है पॉलीकीटा, पॉलीकीटा, ठीक है। सेकंड क्लास का नाम है ओलिगोकीटा, ओलिगोकीटा। और तीसरी क्लास का नाम है हिरुडीनिया, हिरुडीनिया। देखिए ध्यान रखिए, अभी इसी का एग्जाम्पल इसी के जैसा आएगा, हिरुडीनिया, ये हिरुडीनिया क्लास होती है। और लास्ट हो जाता है archi annelida, archi annelida, last annelida लिखा है। अब दोस्तों इसके एग्जाम्पल को देख लेते हैं। देखिए पॉलीकीटा में अपना पहला एग्जाम्पल हो जाता है जो कि आप लोगों ने सबने सुना होगा, नेरिज का नाम, ठीक है। और नेरिज को हम बोलते हैं रेतक्रमी। क्या कहते हैं इसको? रेतक्रमी कहते हैं, ठीक है। सेकंड हो जाता है एफ्रोडाइट। एफ्रोडाइट जो होता है इसको हम बोलते हैं भैया समुद्री चूहा, इसको कहते हैं समुद्री चूहा। सी देखिए आगे ओलिगोकीटा। ओलिगोकीटा की बात करते हैं तो इसमें एग्जाम्पल कौन सा आता है, तो इसमें एग्जाम्पल होता है केचुआ, और इसमें दो तरह के केचुआ आ जाते हैं, ठीक है। केचुआ कौन कौन से, पहला केचुआ हो जाएगा लुब्रिकेंस। लुब्रिकन्स, लुब्रिकन्स जो केचुआ होता है ये यूरोपियन केचुआ है, ठीक है, यूरोपियन केचुआ है, यूरोपियन केचुआ है, ठीक है। और इसका नाम है फेरेटिमा पोस्तुमा। फेरेटिमा लिख देता हूँ मैं सीधा। फेरेटिमा जो पोस्तुमा होगा वो हमारा भारतीय केचुआ है। कैसा केचुआ है, भारतीय केचुआ, ठीक है। अगला हम देखते हैं हिरुडिनिया। हिरुडिनिया में आपका एग्जाम्पल आ जाता है हिरुडिनेरिया। हिरुडिनेरिया, ध्यान रखिए भैया, इसका एग्जाम्पल भी इसके जैसा ही है। हिरुडिनिया क्लास होती है, उसका एग्जाम्पल है हिरुडिनेरिया। और इसको हम बोलते हैं सामान्य भाषा में भारतीय जोंक, भारतीय जोंक कहते हैं, ठीक है। और लास्ट हम देख लेते हैं इसका एग्जाम्पल, तो इसमें आपका एग्जाम्पल हो जाता है पॉलीगार्डियस। क्या हो जाएगा, पॉलीगार्डियंस। और पॉलीगार्डियंस होता है, इस, इसको हम बोलते हैं फाइलम संघ एनेलिडा व मोलस्का के बीच की योजक कड़ी, एनेलिडा व मोलस्का के बीच की योजक कड़ी। यानी इसका मतलब क्या होता है, योजक कड़ी। इसका मतलब ये होता है कि पॉलीगार्डियंस होता है वो दोनों तरह व्यवहार करता है, मतलब उसके लक्षण भी थोड़े मिलते हैं उसमें और उसके लक्षण भी मिलते हैं, मतलब एनेलिडा के संघ के भी लक्षण थोड़े बहुत मिलते हैं और मोलस्का संघ के भी लक्षण मिलते हैं, तो उसको बोलते हैं योजक कड़ी, ठीक है। तो दोस्तों ये था आपका क्लासिफिकेशन, जो कि चार क्लासें थी, पॉलीकीटा, ओलिगोकीटा, हिरुडिनिया और आर्कियोनेलिडा, ठीक है। अब बात कर लेते हैं इसके एग्जाम्पल की, तो नेरिस हो जाता है जिसको रेतकृमि कहते हैं, एफ्रोडाइट जिसको समुद्री चूहा कहते हैं, केचुआ जिसमें लुब्रिकन्स, यूरोपियन केचुआ, फेरेटिमा भारतीय केचुआ, हिरुडिनेरिया, देखो हिरुडिनिया, हिरुडिनेरिया भारतीय जोंक, और आर्किएनेलिडा पॉलीगार्डियंस, संघ एनेलिडा और मोलस्का के बीच की योजक कड़ी। दोस्तों ये था सारा आपका संघ एनेलिडा का वर्गीकरण, साथ में इसके लक्षण। आपको सारा समझ में आया होगा, और वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं करे कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।